दोस्तो आज हम जानेंगे कि Microsoft Word को जो है किस तरीके से password लगाया जाता है तो सबसे पहले हम Microsoft Word की एक file open करेंगे आप देखिए इस file को जो है अभी कोई password लगा हुआ नहीं है अब हमें इसे password लगाना है तो हम file में आएंगे file में आने के बाद जो है info में आएंगे इन्फो में आने के बाद protect document पे आएंगे और यहां से दो number का option encrypt with password पर क्लिक करेंगे और यहां पर जो है हमें जो password चाहिए होगा जैसे हम इसको 456 एक password डाल लिए okay कर देंगे उसके बाद फिर से re-enter करेंगे password को 456 और okay कर देंगे और उसके बाद जैसे ही हम इसको save करेंगे तो जो है इस file को जो है password लग जाएगा अब आप इस file को दोबारा से जब open करेंगे तो यह without password जो है open नहीं होगी तब तक कि इसमें password ना डाला जाए